Hello everyone, welcome back to my new blog. कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी अच्छे होंगे और मैं भी ठीक हूँ। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो है बुधवार के दिन का और अभी सुबह के साढ़े पाँच बजे हुए हैं और अभी मैं उठ गई हूँ। बच्चों को स्कूल जाना है तो मेरा जो डेली का रूटीन होता है सुबह उठने का वो साढ़े पाँच बजे के आसपास का ही होता है। तो डेली की जो मेरी दिनचर्या है वो सुबह का जो मेरा रूटीन है वो इसी टाइम से स्टार्ट हो जाता है सुबह के साढ़े पाँच बजे से। और बस यहाँ पर उठते ही सबसे पहले मैंने मुँह हाथ धुल करके और फिर मैं आ गई हूँ बाहर की तरफ, क्योंकि अभी ना काफ़ी ज़्यादा अंधेरा अंधेरा सा लग रहा था, क्योंकि अभी मौसम आज बहुत ज़्यादा ख़राब लग रहा है सुबह से ही। तो बाहर आकर के देखी तो बहुत तेज़ ठंडी ठंडी हवाएं चल रही थी और ऐसा लग रहा था जैसे अभी बारिश हो जाएगी। तो बस थोड़ा सा वॉक करके और फिर आ जाती हूँ किचन में। तो अपना गर्म पानी मैं ले लेती हूँ और बाहर इतना अच्छा लग रहा था ना वहाँ पर बालकनी में, क्योंकि ठंडी हवाएं चल रही थी, मौसम बड़ा अच्छा हो रखा था और बारिश अभी हो नहीं रही थी, लेकिन आज ऐसा लग रहा है कि बारिश बहुत ज़्यादा तेज़ होने वाली है, इस वजह से मौसम काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो रखा है। तो बाहर बहुत अच्छा लग रहा था, मन तो कर रहा था मैं थोड़ी देर और वहाँ पे बैठूँ या फिर वॉक करूँ, लेकिन बच्चों का स्कूल है तो उनको भी टाइम से उनका सारा काम, नाश्ता वगैरह बनाना था मुझे, तो अगर मैं बैठ जाती तो काफ़ी ज़्यादा लेट हो जाता। तो अब आ जाती हूँ अंदर की तरफ और एक के बाद एक सारे काम अब करने हैं मुझे। पानी मैंने पी लिया है अपना गर्म, जो कि मैं डेली लेती हूँ सुबह सुबह उठने के बाद। और पानी पीने के बाद फिर यहाँ पर अब मैं बना लेती हूँ सब्ज़ी। तो बच्चों के टिफ़िन के लिए सब्ज़ी और पराठे, पूड़ी या फिर पराठे या फिर पूड़ी ही बनती है। और सब्ज़ी जो भी मुझे बनाना होता है दिन में वो मैं सुबह में ही बना लेती हूँ इस टाइम पे, जिसकी थोड़ी सी तैयारी मैं रात से ही कर लेती हूँ। तो सुबह मेरा जो सारा काम है वो आराम से होता है। और जैसे सब्ज़ी मैंने काट ली और आलू भी जो सब्ज़ी में डालना होता है उसको भी मैं काट करके पानी में डाल करके रख देती हूँ, जिससे वो बहुत अच्छा लगता है, फिर क्रिस्पी बनता है। तो यहाँ पे आलू और बरबटी की सब्ज़ी बन रही है और बरबटी को काटने में भी बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, एक एक करके उसको देख करके काटना होता है, क्योंकि आ, उसको ना बहुत ज़्यादा ध्यान दे करके काटना होता है। इस वजह से मैं रात में ही काट लेती हूँ, रात में जब शाम के टाइम पे मैं बैठी रहती हूँ तो सारी सब्जियाँ फ्रिज में ही रख देती हूँ और उठते ही सुबह फिर सब्जियों को निकाल देती हूँ। और यहाँ पे देखिए सब्ज़ी मेरी बन चुकी है आलू और बरबटी की। और अब बस गर्मा गर्म पराठे बना लेते हैं। और जब मैं इधर नाश्ता बनाने के लिए आती हूँ उस टाइम पे बच्चों को भी मैं जगा देती हूँ, तो बारी बारी से बच्चे भी रेडी हो जाते हैं। तो यहाँ पर सब्ज़ी भी बन गई है, पराठे भी बन गए हैं और ज़्यादा पराठे नहीं बनाना होता, सिर्फ टिफ़िन में जितना देना होता है ना बस उतना ही पराठा मैंने बनाया है, क्योंकि बच्चे सुबह नाश्ता करते ही नहीं हैं, उनकी आदत में ही नहीं है नाश्ता करना। और बस यहाँ पे उनका टिफ़िन वगैरह पैक कर दिया है मैंने और इसके बाद बच्चों के स्कूल जाने का टाइम हो गया है। तो बस यहाँ पे अभी मैं जाऊँगी नीचे तक छोड़ने के लिए। मेरी आदत है, जबकि बस तो पास में ही आती है, लेकिन फिर भी मैं जाती हूँ थोड़ी देर के लिए उनको छोड़ने और फिर जब बच्चे चले जाएंगे उसके बाद फिर मैं आ जाती हूँ। और अभी ना घर पे बहुत सारा अभी मुझे काम है, पूरा घर साफ़ करना है, काफ़ी सारा काम है। तो जब बच्चे चले जाते हैं इसके बाद ही फिर घर की साफ़ सफाई वगैरह होगी। और इसके बाद यहाँ पर लगभग साढ़े सात बजे का टाइम है, बच्चे सात बजे चले जाते हैं, ये आधे घंटे के बाद का टाइम है। तो यहाँ पर झमाझम ज़ोरों ज़ोरों से बारिश होना स्टार्ट हो गया है, काफ़ी ज़्यादा तेज़ बारिश हो रही है। और जब भी बारिश होती है तो मम्मी मेरी बालकनी में ही बैठ जाती हैं, उनको देखना अच्छा लगता है। वैसे मम्मी का ज़्यादातर मतलब जो ज़्यादा टाइम होता है ना वो बालकनी में ही बीतता है। और अगर जब धूप रहती है तो नहीं बैठती हैं, लेकिन जब इस तरीके से बादल वाला मौसम है, ठंडा मौसम है या फिर बारिश होती है ना, तो फिर मम्मी बालकनी में ही बैठती हैं। उनको अच्छा भी लगता है क्योंकि अंदर रहना उतना ज़्यादा अच्छा नहीं लगता है, बंद बंद सा लगता है। तो थोड़ा सा बालकनी में निकलती हैं ना तो उनको अच्छा लगता है बैठना यहाँ पे। और बस यहाँ पे देख ही सकते हैं आप, इतनी ज़्यादा तेज़ बारिश हो रही थी ना कि लाइट वगैरह सब कुछ कट गई थी, लाइट बिल्कुल भी नहीं थी घर पे। और मैंने फ़ोन का जो टॉर्च होता है ना उसको ऑन करके फिर घर का सारा काम किया, साफ़ सफाई। तो ऐसे अंधेरे में ना बहुत ज़्यादा काम करने का मन भी नहीं होता, तो बस झाड़ू पोछा मैंने जल्दी जल्दी से कर लिया था। और इसके बाद फिर सुबह की पूजा मैं कर लेती हूँ। और जो तुलसी मैंने लगाई थी ना वो अभी मैंने वहीं पे रखी हुई है दरवाजे के पास में ही, और उनको भी जल चढ़ा देते हैं। और अंदर में भी दीपक जलाएंगे, अंधेरा काफ़ी ज़्यादा है। तो बस ये सारा काम करने के बाद फिर अब मैं आ जाती हूँ किचन में। और अब मुझे हस्बैंड के लिए रोटियाँ बनानी है। तो बस यहाँ पे अंधेरा ही है, अभी भी लाइट नहीं आई है। और किचन की विंडो मेरी बहुत अच्छी है, काफ़ी बड़ी है, तो इसको मैंने खोल दिया था तो रोशनी भी बहुत अच्छी आ रही थी किचन में। लग नहीं रहा था कि लाइट कट गई है, मुझे तो बहुत अच्छा दिखाई दे रहा था, बिना लाइट के भी लाइट की तरह दिखाई दे रहा था। और विंडो से नज़ारा भी बड़ा अच्छा दिख रहा था यहाँ से। जब भी बारिश होती है तो देखने में अच्छा लगता है, बाहर बारिश होती रहती है और ठंडी ठंडी हवाएं आती हैं, साथ ही साथ रोशनी भी आती है।
यहाँ पे चाय जैसे ही मैं छान रही थी उसी टाइम पे लाइट आ गई थी और लाइट जब आई है ना तो लगभग नौ, साढ़े नौ बज गए थे, नौ या सवा नौ के आसपास का टाइम रहा होगा। उस टाइम पे फिर लाइट आई है सुबह की कटी हुई। दो ढाई घंटे लगभग हो गए थे लाइट को कटे हुए। और हस्बैंड को पहले मैंने चाय दी थी, वो चले गए थे। इसके बाद अब हम सास बहू बैठेंगे, बात करेंगे, चाय पियेंगे। बस यहाँ पर ये जो हमारा टाइम होता है ना, ये रिलैक्स वाला टाइम होता है। और कुछ और भी काम है लेकिन अभी आराम से बैठेंगे लगभग आधे घंटे, इसके बाद ही वो सारे काम होंगे। बाकी तो और कुछ भी नहीं है, घर की साफ़ सफाई हो गई है, लेकिन फिर भी अभी छोटे मोटे काम काफ़ी ज़्यादा रहते हैं किचन में, और भी जो घर के काम होते हैं ना वो बहुत सारे रहते हैं। तो हमारी बातें हो गई हैं और चाय भी ख़त्म हो चुकी है। और बारिश बाहर इतनी ज़ोरों से हो रही थी ना कि लग नहीं रहा था कि आज बारिश रुकने वाली है। पूरा दिन ऐसा लग रहा था बारिश होगी, और हुई भी थी, लेकिन बीच में होता है ना थोड़ा थोड़ी देर के लिए रुक जाती है। तो जैसे ही बारिश रुकी, अभी ग्यारह बज गए थे, तो वैसे ही मैंने सोचा क्यों ना कपड़े डाल देते हैं। और बहुत सारे कपड़े रहते हैं ना तो घर के अंदर फिर फैलाना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। तो जैसे ही बारिश रुकी उसी टाइम पे फिर मैंने यहाँ पे कपड़े डाल दिए हैं कि थोड़ा बहुत जितना सूख जाएगा, हवा भी चल रही थी तो जितना थोड़ा बहुत सूख जाएगा। और कपड़े मैंने डाल दिए थे और मेरी नज़र पड़ती रहती है मेरे पौधों में। तो यहाँ पे अपराजिता का एक नया पेड़ निकला हुआ था, मैंने दिखाया था आप सभी को। और उसमें ना अभी फूल आना स्टार्ट हो गए हैं। जिस दिन से सावन लगा है ना उस दिन से इसमें पहला फूल आया था। और जब मैं घर में पूजा करती हूँ ना उस टाइम पे मुझे तीन से चार फूल डेली मिल जाते हैं इसमें से। तो वही मैं देख रही थी। और यहाँ पर हम सास बहू चल दिए हैं, घूमने निकल गए हैं। और घूमने कहीं बाहर नहीं जा रहे हैं, कॉलोनी में ही जा रहे हैं, आसपास ही जा रहे हैं, तो ज़्यादा दूर नहीं है। बच्चों के अभी आने में बहुत ज़्यादा टाइम है, हस्बैंड भी अभी नहीं आएंगे, तो इस वजह से अभी हमारे पास जो खाली टाइम है तो मैं जा रही हूँ मम्मी को ले कर के। मम्मी का थोड़ा सा मन भी लग जाएगा क्योंकि घर में ही रहती है ना पूरे टाइम, तो थोड़ा सा मन उदास हो जाता है कभी-कभी। तो इस वजह से मैं ले कर के जा रही हूँ घुमाने, तो उनका जो मूड है थोड़ा चेंज हो जाएगा। और उनको बुलाया भी गया था घूमने के लिए, इस वजह से अभी हम लोग खाली बैठे थे, हमने सोचा क्यों ना चलिए चलते हैं घूम कर के आते हैं। और ज़्यादा देर नहीं लगेगी, लगभग आधा घंटा या फिर एक घंटा भी लग सकता है। तो ये जो बीच का टाइम था खाली बैठे हुए थे, तो हम लोग निकल गए थे घूमने के लिए। और वही फिर मैं आई तो बच्चे आ गए थे, दोपहर का जो भी फिर काम होता है फिर से लंच वगैरह। और अभी ना शाम का टाइम है, शाम के अभी लगभग सात बजे हुए हैं। तो मैं यहाँ पर रात के खाने की तैयारी कर रही थी और फ्रिज में लौकी रखी थी, छोटी-छोटी लौकी जो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट रहती है। तो ये लौकी आई थी सब्ज़ी बनाने के लिए और मैं निकाली थी इसको छीलने के लिए कि मैं इसकी सब्ज़ी बनाऊंगी, लेकिन फिर अचानक से मेरे दिमाग में आया कि क्यों ना सब्ज़ी तो हम डेली खाते हैं लौकी की, आज इसका कुछ अलग बनाया जाए। तो आज मैं लौकी का हलवा बना रही हूँ और लौकी भी बड़ी अच्छी थी, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट थी, तो इस वजह से मैंने सोचा मैं इसका हलवा बना देती हूँ, सभी को पसंद भी आएगा। और काफ़ी टाइम के बाद मैं लौकी का हलवा बना रही हूँ, अभी बहुत टाइम हो गया था। वैसे तो ज़्यादातर सूजी का ही हलवा खाते हैं बच्चे, उनको पसंद भी है, लेकिन आज मैंने सोचा मैं लौकी का हलवा बनाती हूँ। तो बस यहाँ पे लौकी को मैंने छील करके और पहले धुल लिया है, उसके बाद फिर मैंने इसको कद्दूकस कर लिया है और बारीक वाले से कद्दूकस किया है मैंने। और इसके बाद इसको कढ़ाई में घी गरम कर लेंगे, देसी घी तीन से चार चम्मच, और फिर ये कद्दूकस की हुई लौकी डाल देंगे और इसको मीडियम आंच पे बहुत देर तक भून लेना है। जब लौकी अच्छे से पक जाए तो इसमें डाल देना है थोड़ा सा मिल्क, और मिल्क मैं मलाई के साथ में ही इसमें डाल रही हूँ और फिर उसको मीडियम आंच पे पका लेना है। जब सारा मिल्क जल जाएगा तो इसमें चीनी ऐड कर देना है और इसको भी फिर थोड़ी देर के लिए चलाना है ताकि चीनी का जितना भी मॉइस्चर है जल जाए। और जो भी ड्राई फ्रूट्स खाना पसंद करते हो वो डाल देंगे। तो यहाँ पे मैंने बादाम और किशमिश डाल दिए हैं और बस यहाँ पे लौकी का हलवा झटपट से तैयार हो गया है और ज़्यादा समय नहीं लगा है। तो चलिए लौकी का हलवा तो बन कर के तैयार हो गया है और अब बनाते हैं एक और नई रेसिपी। तो यहाँ पर मैं बना रही हूँ पनीर के पकौड़े, और पनीर के पकौड़े बहुत जल्दी बन जाते हैं, झटपट से ही पाँच मिनट में बन कर के तैयार हो जाते हैं। और यहाँ पे मैंने ले लिया है बेसन, बेसन लगभग एक से डेढ़ कप लिया है मैंने, और इसमें डाल देंगे हल्दी, नमक और धनिया पाउडर, या फिर आप कोई और मसाला भी इसमें अपने मनपसंद का ऐड कर सकते हैं। मैंने बस इतना ही डाला है। और हरी मिर्च भी मैंने बारीक काट करके डाल दी है, और आप चाहें तो इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट भी डाल सकते हैं। और बस इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी डाल करके और इसका घोल बना करके तैयार कर लेना है। तो यहाँ पर मैंने इसका घोल बना लिया है और घोल बहुत ज़्यादा पतला नहीं करेंगे, बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं करेंगे, मीडियम में रहेगा। और इसको ढक करके रख देंगे ताकि बेसन अच्छे से फूल जाए।
और फिर लास्ट में मैंने इसमें हरी मिर्च डाली थी। और यहाँ पे पनीर ले लिया है मैंने। पनीर को अब छोटे छोटे पीसेस में काट लेंगे, तो छोटे या बड़े जैसे पनीर के पकौड़े बनाना है अपने हिसाब से उस तरीके से साइज़ में काट लेना है। तो मैं यहाँ पे मीडियम साइज़ के इसको कट कर रही हूँ और बहुत ज़्यादा मोटा नहीं काट रही हूँ, बहुत पतला भी नहीं है, कुछ इस तरीके का है जैसा कि मैं दिखा रही हूँ आप सभी को। और इस तरीके से मैंने इसको काट लिया है। आप चाहें तो बड़े पीसेस के भी बना सकते हैं। तो सभी को मैं पहले काट करके रख ले रही हूँ, इसके बाद फिर इसके पकौड़े बनाएंगे। पनीर के पकौड़े बहुत जल्दी बन जाते हैं, झटपट बन जाते हैं। अगर घर में कोई गेस्ट अचानक से आ गए ना तो आप पनीर के पकौड़े आराम से बना सकते हैं, बिना किसी हड़बड़ी के, बिना किसी परेशानी के भी। इसमें बहुत कम इंग्रेडिएंट्स लगते हैं और झटपट बन जाते हैं, खाने में भी बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगते हैं। तो बस यहाँ पे पनीर के सारे क्यूब्स मैंने काट लिए हैं और अब इसको इसी बेसन वाले घोल में डिप करके फ्राई कर लेना है। और तेल यहाँ पर गर्म होना चाहिए, नहीं तो पनीर के जो पकौड़े हैं ना वो आपस में चिपक जाएंगे, तो फिर बाद में निकालना मुश्किल हो जाएगा, वो टूट जाएंगे। तो ऑयल को आप अच्छे से गर्म कर लें, तभी इसमें पकौड़े डालें। और यहाँ पर मैंने सारे पकौड़े इसमें डाल दिए हैं जितना ऑयल था। और अब इसे गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेना है। तो दोनों तरफ बराबर फ्राई कर लेंगे इस तरीके से। आराम से इसको पलटेंगे, नहीं तो ये बीच से कट जाएगा और जितना भी बेसन है ना वो ऑयल में फैल जाएगा। तो इसलिए थोड़ा सा इसको पक जाने दें, इसके बाद ही पलटें और फिर दोनों तरफ से गोल्डन ब्राउन होने तक पका लें। जैसे हम पकौड़े बनाते हैं बिल्कुल वैसे ही। और ये जल्दी फ्राई हो भी जाता है। बस यहाँ पर झटपट से पनीर के पकौड़े बन कर के रेडी हो गए हैं। और बाद में ना जो पनीर बचा हुआ था उसका मैंने बड़े-बड़े पीसेस करके और फिर थोड़े बड़े साइज़ के पकौड़े बना दिए थे। तो बस यहाँ पे मैं गर्मा-गर्म बनाती भी जा रही थी और सबको मैं सर्व करती जा रही थी। जब भी पकौड़े बनते हैं ना तो गर्मा-गर्म ही अच्छे लगते हैं, फिर वो चाहे कोई भी पकौड़े हो। तो जब भी मैं बनाती हूँ तो मैं सबको देती भी जाती हूँ ताकि गर्मा-गर्म सभी लोग खा पाएँ। बस यहाँ पर आप देख सकते हैं कितने बढ़िया तरीके से क्रिस्पी पकौड़े बन कर के तैयार हो गए हैं और बहुत ज़्यादा अच्छे लग रहे थे, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लग रहे थे। मुझे तो बहुत ज़्यादा अच्छे लगे। घर में सभी को बहुत पसंद आया, मम्मी को भी बहुत पसंद आया। और यहाँ पे साथ में है लौकी का हलवा। हलवा भी बहुत ज़्यादा टेस्टी था। हलवा मेरे घर में सभी को बहुत पसंद है। तो लौकी का हलवा और पनीर के पकौड़े। और आज बारिश हो रही है ना, सुबह से अभी शाम तक बारिश हो रही है। तो ऐसा कुछ बनाने का मेरा मन हो रहा था कि मैं कुछ फ्राइड बनाऊं पकौड़े में और जो झटपट से बन जाए, क्योंकि शाम का टाइम था, लाइट भी कट जाती है ना, तो बड़ी प्रॉब्लम हो जाती है कुछ भी बनाओ।
बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाती है। इस वजह से मैंने पनीर के पकौड़े बनाए जो कि बहुत जल्दी बन गए हैं। तो पेट सबका काफ़ी ज़्यादा भर गया है और अब मैं किचन का अपना काम कर लेती हूँ। तो यहाँ पे रखे हुए हैं बर्तन जो कि लंच वाले बर्तन थे, तो अभी मैं इनको सेट कर लेती हूँ। और किचन मेरा बहुत ज़्यादा फैल गया था, बीच में लाइट भी कट गई थी एक बार। तो सोने से पहले अब मैं ये सारा काम समेट लेती हूँ, बर्तन वगैरह धुलने का, किचन की साफ़ सफाई। और इधर साइड मैंने रख दिया है मिल्क भी गर्म होने के लिए, जिसकी मलाई मैंने निकाल ली है और मिल्क रख दिया है गर्म होने के लिए, क्योंकि बच्चे सो जाएंगे तो उससे पहले मैं इनको मिल्क दे देती हूँ। और यहाँ पे सारा काम हो चुका है, बर्तन वगैरह सब कुछ मैंने धुल लिए हैं, किचन मेरा साफ़ सुथरा हो गया है। रात में सोने से पहले किचन की सफाई भी। तो ये था मेरा सुबह के साढ़े पाँच बजे से लेकर के रात के नौ बजे तक का रूटीन। और यहाँ पर अभी बज गए हैं रात के नौ। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का ये व्लॉग यहीं पर एंड करती हूँ। I hope आप सभी को पसंद आया होगा और पसंद आए तो लाइक कर देना और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। मिलती हूँ आपसे एक नए व्लॉग में। Thanks for watching, bye bye, take care, good night.